हेलो, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। कैसे हैं आप सब? मेरा नाम है Manisha Kaushik. I am an astrologer, a tarot card reader, numerologist and a vastu feng shui consultant और उसके साथ साथ सपनों को डिकोड करना भी मेरे प्रोफेशन का पार्ट है। मैं आपके मैसेजेस जो हैं, ईमेल्स जो हैं वो लगातार पढ़ती रहती हूँ और जो टॉपिक मुझे लगता है कि बार बार जिसका जिक्र हो रहा है उन्हीं टॉपिक्स को हम शामिल करते हैं। आज भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में डिस्कस करूँगी। जब आप सपने में खुद को किसी से उधार लेता हुआ देखते हैं या कोई उधार देता हुआ देखते हैं, खासकर जब ये उधार जो है वो पैसों से जुड़ा हुआ हो, तो उस सपने के बारे में ही आज हम जिक्र कर रहे हैं। पैसा हमारी ज़िंदगी में एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है। जो लोग ये कहते हैं ना कि पैसा सब कुछ नहीं होता, मैं पार्शली उनसे अग्री करती हूँ और पार्शली नहीं, क्योंकि पैसा सब कुछ नहीं होता, ये बात सही है। क्योंकि हम हैं तो एक एक you know हमारी सेहत अच्छी है तो हमारे अंदर समर्थ होगा कि हम पैसे को कमा पाएँ, वो पैसे को मल्टीप्लाई कर पाएँ। तो सेहत अगर नहीं है, हम ही नहीं है, तो पैसे की क्या जो है वो इम्पोर्टेंस होगी। लेकिन जो ये कहते हैं कि पैसा सब कुछ नहीं होता, वो इसलिए वो ये गलत कहते हैं, क्योंकि हमारी ज़िंदगी की जो ज़रूरतें हैं, सेहत मेंटेन करने के लिए भी खाना खाना पड़ेगा, खाना लाना पड़ेगा, खाना खरीदने के लिए भी पैसा ही चाहिए। तो इसलिए दोनों चीज़ों में खैर हम नहीं उलझते। समय के अगर हम आज सपने के बारे में बात करें जो कहता है कि आ, अगर आप खुद को सपने में पैसा उधार लेते हुए देखते हैं तो इसका मतलब पॉजिटिव होगा या नेगेटिव। अगर आपने मेरी वीडियो पहली बार देखी है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसे ही बहुत सारे टॉपिक्स के बारे में हम बात करते हैं और हो सकता है कि आपके टॉपिक के बारे में ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हों, तो एक बार उस प्लेलिस्ट को भी रेफ़र कीजिएगा। पैसे के बारे में मैंने सपने में जब भी जिक्र किया है तो मैंने ये भी कहा है कि हर ड्रीम का, हर सपने का मतलब पॉजिटिव और नेगेटिव हो सकता है, डिपेंडिंग अपॉन कि आप अपने सपने में खुश थे या दुखी थे। अब अगर उधार लेते हुए या उधार देते हुए आप खुश थे, फ़र्क नहीं पड़ा, तो इसका मतलब कहीं ना कहीं इस सपने से आपको पॉजिटिव मैसेज ही मिल रहा है, या आपके आने वाली you know situations में, आने वाले समय में कोई चैलेंजेस होंगे भी तो आप उन्हें बेझिझक होकर उनसे उन चैलेंजेस को आप सरपास कर लेंगे, आप आगे बढ़ जाएंगे। जब भी उधार से जुड़ी हुई बात होती है तो कहीं ना कहीं ये फाइनेंशियल जिम्मेदारियों को डिपिक्ट करता है। ये जो सपना है आपका, उसके सिंबल्स में कहीं ना कहीं वो फाइनेंशियल इनसिक्योरिटी झलकती है या फाइनेंशियल स्टेबिलिटी से लेकर सवाल हो सकता है। अभी ऐसे सपने आते कब हैं? या तो खुद की ज़िंदगी में, या वो इंसान जो हमारी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा मायने रखता है या हमसे जुड़ा हुआ है, वो भले ही हमारे परिवार का सदस्य हो, कोई दोस्त हो, कोई रिश्तेदार हो या हमारा स्पाउस हो, यानी कि हमारा लाइफ पार्टनर हो, तो ऐसा जब कोई भी शख्स हमारी ज़िंदगी में मायने रखता है, जब हम उनके लिए उनकी फाइनेंशियल दिक्कतों को लेकर परेशान होते हैं, तो हमें ऐसे सपने आते हैं जहां हमें ये दिखाई दे कि हम उधार ले रहे हैं या दे रहे हैं। अब इस उधार का मतलब क्या है? जब भी फाइनेंशियल क्राइसिस हम किसी के देखते हैं मौजूदा ज़िंदगी में, या तो हमारे अपने साथ चल रहा हो या हम किसी ऐसे इंसान से बात करें जिसको बात करके हमारे दिल पर, हमारे दिमाग पर कोई ना कोई छाप ज़रूर छोड़ते हैं, या हम उसके लिए एक क्षण के लिए भी अगर परेशान होते हैं तो कुछ समय के लिए हमें ऐसे सपने परेशान कर सकते हैं। किसी से कर्ज लेना, किसी से पैसा उधार लेने का मतलब है कि आप अपनी फाइनेंशियल जिम्मेदारियों को लेकर परेशान चल रहे हैं। You know कभी कभी क्या होता है कि जैसे हमने कोई अपनी ज़िंदगी में कोई नई चीज़ ऐड करी है, कोई नई ज़िम्मेदारी ऐड की है, भले वो इंस्टॉलमेंट देना है, बच्चे का एडमिशन है, या हमने कोई नया घर लिया है, या गाड़ी भी ली है, तो उसमें तेल डलवाने के लिए भी, उसमें पेट्रोल या डीजल डलवाने के लिए भी हमारा कॉस्ट अगर बढ़ जाता है, तो ये छोटी छोटी चीज़ें जो हैं वो ये सिग्निफाई करती हैं कि हमारे you know सपने में कई बार ऐसा परेशान कर सकती हैं कि जहाँ हम जो है वो खुद को किसी से कर्ज लेता देखते हैं। खासकर अगर कभी आर्ग्यूमेंट में या किसी you know किसी लड़ाई में कोई इंसान हमें सुना दे कि तुमने मुझसे पैसा उधार लिया था, तो कई बार वो चीज़ें भी बैक ऑफ माइंड हमें हर्ट करती हैं, हमारे दिल और दिमाग में बैठ जाती हैं। ऐसे सपने यूजुअली तब भी परेशान करते हैं जब हम अपनी ज़िंदगी में कोई फाइनेंशियल इशू को रिजॉल्व ना कर पा रहे हों। जैसे कि एक छोटा सा एग्जाम्पल वो भी दूं कि जब बढ़ते हुए बिजली के बिल को देखकर भी हमें परेशानी अगर हो जाती है तो भी ऐसा सपना परेशान कर सकता है जहां हम खुद को कर्ज लेता हुआ देखें, या प्रॉबेबली कि किसी ने हमसे उधार लिया और वो उधार वापस ही नहीं किया। पॉजिटिवली अगर हम ये चीज़ें, अगर इस मैसेज से अगर आप देखें कि ये ये उधार या कर्ज से जुड़ा हुआ आपको सपना आया लेकिन आप अनअफेक्टेड रहे, कोई मैसेज नहीं था, तो कई बार ये इशारा करता है कि आपको कोई स्किल सीखने का मौका भी मिल सकता है, यानी कि एक टैलेंट को उभारने का मौका भी मिल सकता है। कई बार जब हम कोई कोर्स करना चाहें, you know कोई ट्रेनिंग जो है वो पर जाने का हमें मौका मिले, तो कोई चीज़ जो हमारे पास नहीं थी या हमने अगर कभी किसी की मदद ली, हमने कोई कंसल्टेंट को भी हायर किया, मान लीजिए हमने अपने फाइनेंसेस को इन्वेस्ट करना है तो हमने किसी फाइनेंशियल कंसल्टेंट की की जो है का सुझाव लिया, का सजेशन लिया, या फिर मान लीजिए कि हम कोई प्रॉपर्टी खरीदने के बारे में बात कर रहे हैं और वहाँ पे भी हमने किसी प्रॉपर्टी डीलर के थ्रू कोई डील ली है, तो भी ऐसे सपने आ सकते हैं जब आप खुद को कर्ज लेता हुआ तो देखेंगे, यानी कि किसी से हेल्प लेते हुए तो देखेंगे, लेकिन आपको उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, आपके दिमाग पर उसका कोई बोझ नहीं पड़ेगा। तो आपके सपने में इस लेन देन से रिलेटेड आपने क्या देखा, मुझे आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। आप चाहें तो हमें ईमेल भी कर सकते हैं, हमारे कॉन्टैक्ट नंबर्स भी आपको स्क्रीन पर भी नज़र आएंगे, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएंगे। क्या देखते हैं ज़रूर लिखते रहिए, चैनल के साथ ज़रूर जुड़े रहिए, क्योंकि आगे आने वाले समय में और भी वीडियोस हम शामिल करेंगे जिससे कि ये सपनों की जर्नी को और इंटरेस्टिंग बनाया जाए।